हेलो एवरीवन, कैसे हो सब लोग? उम्मीद है कि सब बहुत अच्छे से होंगे। इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर के एक्सरसाइज के क्वेश्चन नंबर टेंथ के सॉल्यूशन के बारे में। अगर आपने इसे प्रीवियस वीडियो अभी तक नहीं देखा है, साथ ही साथ आने वाले वीडियोस का सॉल्यूशन देखना चाहते हो तो कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में, तो एक बार डिस्क्रिप्शन आप जरूर चेक कर लोगे। क्वेश्चन नंबर टेंथ क्या है? How many 176 ohm resistor in parallel are required. ठीक है, यानी कि 176 ओम के कितने रेसिस्टर चाहिए ताकि इसका जो रेसिस्टेंस हो वो इक्विवेलेंट होगा इसके दोनों के रेसिस्टेंस के। ठीक है, यानी कि यहाँ से आपको करंट दिया, वी दिया है, आप रेसिस्टेंस निकाल दो और फिर बताओ कि इसका रेसिस्टेंस जो हमारा आया है, आप इस टाइप के कितने रेसिस्टर को पैरेलल कनेक्ट करोगे ताकि दोनों का रेसिस्टेंस सेम आए। जैसे एक रेसिस्टेंस हमारा इधर आएगा इन दोनों का यूज करके, है ना, आएगा ना। और उसी टाइप से आप ऐसे जानते हो कि one by R equals to one by, है ना, वन बाई कितने रेसिस्टेंस को करोगे, one by seventy six plus one by seventy six, दो को करना होगा तो ऐसे करोगे, चार को करना होगा तो चार को करोगे, सिंपल फॉर्म में यही करोगे आप। ठीक है, तो कितने को कनेक्ट करोगे ताकि दोनों का वैल्यू जो है ना आपको सेम देखने को मिले। ठीक है, यही क्वेश्चन सिंपल फॉर्म में हमें यहाँ पूछा गया है। ठीक है, चलो बहुत अच्छी बात है। कैसे इसको सॉल्व किया जाए, सबसे पहले यहाँ से स्टार्टिंग करते हैं, है ना, यहाँ से स्टार्टिंग करते हैं। हमें क्या दिया हुआ है कि how many 176 resistor are required in parallel. इसके बारे में आप ध्यान रखोगे किसमें दिया गया, इन पैरेलल। इन पैरेलल के केस में हमारे पास क्या होता है, one by R is equals to one by R is equals to क्या होता है, one by R one plus one by R two plus one by R three, इसी टाइप से चलता रहता है, dot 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 one by R N, इसी टाइप से होगा, होगा ना, ऐसा ही होगा ना। चलो बिल्कुल सही बात है, इसी टाइप से हमें देखने को मिलेगा। अगर यहाँ से अगर आपसे पूछूँ कि आर का वैल्यू कितना आएगा तो आप क्या बोलोगे, सर हम लोग ना तीनों का एलसीएम ले लेंगे और उस बेसिस पे हम लोग बता देंगे, क्योंकि सबका रेसिस्टेंस हमें कितना दिया है 176 ओम, यानी कि R one R two R three सबका वैल्यू कितना होगा। फिलहाल के लिए हम लोग कंसिडर कर दे रहे हैं आर, कितना कंसिडर कर ले रहे हैं कि लेट हम लोग रेसिस्टेंस को वैल्यू ले रहे हैं कितना, आर ले रहे हैं, और इसको हम लोग ले लेते हैं आर पैरेलल। ठीक है, तो इसको लिख देते हैं आरपी और इसको लिख देते हैं one by R plus one by R plus one by R, क्योंकि सबका रेसिस्टेंस सेम है। सर हम लोग ये सब कर क्यों रहे हैं, एक सेकंड मेरे को टाइम दो, मैं आपको अच्छे तरीके से बताता हूं। One by R P is equals to सबका एलसीएम क्या आएगा आर, तो ऊपर ऐड हो जाएगा one plus one plus one that is three. यहां से अगर आप देखो ना तो आपको एक गोल्डन फॉर्मूला मिला है। गोल्डन क्या फॉर्मूला मिला है कि जैसे अगर हमारे पास पैरेलल कॉम्बिनेशन के केस में अगर हमारे पास सेम रेसिस्टर हुआ तो जितने भी रेसिस्टेंस का रिक्वायरमेंट होगा ना उसको आप देख रहे हो कि ऊपर जैसे यहाँ पर टोटल कितना रेसिस्टर का रिक्वायरमेंट था तीन रेसिस्टेंस का रिक्वायरमेंट था, तो ऊपर का वैल्यू कितना आया, तीन आया, और नीचे का वैल्यू कितना आया, आर आया। उसी टाइप से जितने रेसिस्टेंस का हमें जरूरत पड़ेगा ना, उसको हम लोग सिंपल फॉर्म में ऊपर मल्टीप्लाई कर देंगे और नीचे में हमारे पास आर का वैल्यू होगा। बोलो बात समझ में आई या नहीं आई? जैसे थ्री, अगर इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग देखो तो आर का वैल्यू कितना है, 176, आप ऐसे कर लोगे सिंपल फॉर्म में आपको पता चल जाएगा। ठीक है, समझ गए बात को। इसको फिलहाल के लिए हम लोग क्या कर देते हैं, मिटा देते हैं, है ना। चलो इसको हमने फिलहाल के लिए यहाँ पर एकदम क्लीन कर दिया है ताकि अब हम लोग क्वेश्चंस बना सकें। अगर आपसे, अगर आपसे कोई पूछे कि आर इक्विवेलेंट किसके इक्वल होगा, बताओ कि आरपी का वैल्यू जो होगा ना किसके इक्वल होगा, तो सिंपल फॉर्म में आप बता सकते हो कि आरपी और कितने रेसिस्टेंस चाहिए, रेसिस्टेंस कितना है 176 डिवाइड बाय कितने रेसिस्टेंस चाहिए, let us suppose वो रेसिस्टेंस हमें x चाहिए, है ना। यहाँ पर हमने लेट कर रखा है कि let x equals to number of resistance, number of क्या, दैट इज रेसिस्टेंस. चलो कोई दिक्कत है नहीं है ना, चलो बहुत अच्छी बात है। तो यहाँ से हमारे पास आरपी का फॉर्मूला आ गया, यानी कि जो हमें वैल्यू चाहिए रेसिस्टेंस का वो कुछ इतना हमें चाहिए। अब क्या इस वैल्यू पे भी आप फॉर्मूला पे आप निकाल सकते हो कि रेसिस्टेंस कितना है, तो आप बोलोगे हाँ सर बिल्कुल निकाल सकते हैं हम लोग। हमें करंट दिया हुआ है कितना, 5 एम्पियर, और उसके साथ साथ हमें वोल्टेज दिया हुआ है कितना, 220 वोल्ट। कितना दिया है, 220 वोल्ट। नाउ नाउ अब आप आर निकाल सकते हो, आर इक्वल्स टू कितना होगा, that is V by I, V by I, ये हमें देखने को यहाँ पर मिलेगा। V का वैल्यू कितना है, तो आप बोलोगे सर ये तो 220 है और डिवाइडेड बाय कितना, 5 है। कैंसिल कर दोगे तो कितने टाइम्स में कैंसिल हो जाएगा, 4 टाइम्स में और 4 टाइम्स में, 44 टाइम्स में, यानी कि यहाँ से आर का वैल्यू आपके पास आ गया कितना, 44 ओम, है ना, कितना आ गया, 44 ओम। क्योंकि हमसे पूछा है कि इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस इसके इक्वल होना चाहिए, इसी का वैल्यू, इसको अगर आप इक्वेशन फर्स्ट बना देते हो तो put, put R in first, है ना, फर्स्ट वाले, अ, केस में हम लोग सिंपल फॉर्म में क्या कर देंगे, आर का वैल्यू पुट कर देंगे। तो आरपी के प्लेस पे हम लोग लिख सकते हैं 44 इक्वल्स टू कितना, 176 बाई एक्स। हमें किसका वैल्यू निकालना है, हमें सिंपल फॉर्म में एक्स का वैल्यू निकालना है, तो एक्स इक्वल्स टू हो जाएगा 176 बाई 44। थोड़ा सा ऊपर कर देते हैं, ये थोड़ा देखने में प्रॉब्लम हो सकता है, ठीक है। हम्म, चलो अब हम लोग आराम से बना सकते हैं इसको। अगर नीचे में क्या दिया हुआ है, दैट इज एक्स दिया हुआ है, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दोगे तो एक्स इक्वल्स टू कितना आएगा, 176 डिवाइडेड बाय कितना, 44 डिवाइड बाय कितना? 44 कैंसिल कर दोगे फोर टाइम्स में कैंसिल हो जाएगा। यानी कि आपको टोटल कितना रिक्वायरमेंट है? यानी कि चार रेसिस्टर का रिक्वायरमेंट है 176 ओम, ताकि इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस जो है वो किसके इक्वल आ जाए? तो आप बोलोगे सर 44 ओम के इक्वल आ जाए। अगर आप इसको चाहते हो कि नहीं, हम क्रॉस चेक करना चाहते हैं कि कैसे ये हमें देखने को मिलेगा, तो सिंपल फॉर्म में आप इसे चेक भी कर सकते हो। ठीक है, क्या कर सकते हो? आराम से चेक कर सकते हो इसको। चलो इधर हम लोग चेक करते हैं, है ना, चेक करते हैं। चेक करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, one by R P is equal to चार है तो one, one by one seventy six, एक सेकेंड थोड़ा अच्छे से लिखते हैं, one by one seven six plus one by one seven six plus one by one seven six plus one by one seven six, है ना। चार रेसिस्टर है, चार को हमने करेक्ट, कनेक्ट कर लिया है, तो ये हो जाएगा 176, ऊपर में एक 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 एक, चारों को ऐड करोगे चार आ जाएगा। इससे इसको कैंसिल करोगे 44 टाइम्स में आ जाएगा। किसका वैल्यू? वन बाई आर पी, तो R P is equal to कितना आ गया? 44 ohm, and that is the right answer of this question. यानी कि यहाँ पर हमारा चेक भी हो चुका है कि हमारे पास वैल्यू जो निकल कर आया है ना, वो एकदम ही सही वैल्यू निकल कर आया है। ठीक है, तो इस टाइप से एकदम सिंपल फॉर्म में इसका आप सॉल्यूशन कर सकते हो और आंसर को फाइंड आउट कर सकते हो। जब भी इस टाइप के क्वेश्चन आए ना, सिंपली यही कॉन्सेप्ट आपको यूज करना है, एकदम आप आग लगाकर आ जाओगे। ठीक है, उम्मीद है कि ये सारा का सारा कॉन्सेप्ट आपको अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में क्वेश्चन नंबर 11 के सॉल्यूशन के साथ। कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में, तो एक बार डिस्क्रिप्शन आप जरूर चेक कर लोगे।